अगर आप भी हर चीज़ को Google करने बैठ जाते हैं तो रुके, सब्र करें, क्योंकि चैट gpt वालों ने gpt सर्च के नाम से एक नया Search Engine लॉन्च कर दिया जो Google को भी टक्कर देने वाला है। कैसे, अभी बताता हूँ। आप जब भी कोई चीज़ Google करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरीके से रिजल्ट आते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेटा एनालिस्ट कोर्सेज। लिखने के बाद मेरे पास कुछ इस तरीके से स्पॉन्सर्ड लिंक आएंगे, इसके बाद मेरे पास दूसरा स्पॉन्सर है, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर इसके बाद कोर्सेज आएंगे। इसके अलावा अभी अगर आप gpt सर्च पे जाएं, चैट gpt वालों का ये gpt सर्च है। आप यहाँ पे जाने के बाद देख सकते हैं कि इन्होंने यहाँ पे एक नया 25 जुलाई को Search Engine लॉन्च किया था, जिसकी वेटिंग लिस्ट अभी क्लोज है। बहुत से लोगों को इसकी एक्सेस मिली है लेकिन काफ़ी लोगों को नहीं मिली। इसके जो फ़ायदे हैं वो मैं आपको बताता चलूँ। यहाँ पे आप देखें कि जब भी आप कोई चीज़ सर्च करते हैं वो सर्च कुछ इस तरीके से विजुअली अपीलिंग विंडोज़ के साथ आपको मिलती है। यही नहीं, इसके अलावा आपको बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो आम Search Engine में नहीं होती। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको हर किस्म की रियल टाइम इंफॉर्मेशन मिलती है। आपके लिए जितने भी आंसर्स हैं वो रेफरेंसेस के साथ आते हैं, यानी कि ये आंसर कहाँ से लिया गया है, और आपको हर किस्म का रिजल्ट जो है वो विजुअली अपीलिंग इमेजेस और उनके रेफरेंसेस प्लस उनकी quality and even interactive charts के थ्रू भी मिलता है। तो ये जो है ये प्रोटोटाइप है, अभी इन्होंने लॉन्च किया है सिर्फ कुछ ही लोगों के लिए। वेटिंग लिस्ट इसकी क्लोज्ड है, लेकिन अगर आप वेटिंग लिस्ट पे क्लिक करें यू कैन सी कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको अवेलेबल होगी कि gpt सर्च किस तरीके से आपके Google के Search Engine को टक्कर दे सकता है, और इस तरह के विजुअली अपीलिंग चार्ट्स और यूट्यूब की वीडियोस आप किस तरीके से देख पाएंगे, ट्रांसक्रिप्ट कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, और AI से भरपूर ये पूरे का पूरा जो है नॉलेज Search Engine का आपके सामने आने वाला है। It's coming soon. आप लोग भी ऐसी न्यूज़ अपडेट्स को लेने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और follow us on different platforms. See you in the next one. Take care and अल्लाह हाफिज़।